Hello everyone, this is Commerce Corner and we are going to discuss about a topic of cost management, marginal costing and cost volume profit analysis. तो इस टॉपिक में हम स्टार्ट करते हैं विद मार्जिनल कॉस्ट इक्वेशन के साथ। मार्जिनल कॉस्ट इक्वेशन जो मार्जिनल कॉस्टिंग के अंडर आएगा, ठीक है? तो इसका फॉर्मूला होता है मार्जिनल कॉस्ट इक्वेशन के अंडर फॉर्मूला आता है sale is equals to variable cost. Variable cost को हम मार्जिनल कॉस्ट भी कहते हैं, ठीक है? वी सी एम सी आप शॉर्ट फॉर्म में समझ लेना, ठीक है? And F C means fixed cost. Fixed cost fixed expenses भी हो सकते हैं, ठीक है? प्रॉफिट एंड लॉस, इन सबको जब ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ऐड करेंगे तो हमारे पास सेल आ जाएगी। उसके बाद एक और फॉर्मूला आता है, फिर इससे ही फॉर्मूलेज बन जाएंगे, ठीक है। यही याद रख लेना, यही मेन पॉइंट है। सेल को अगर हम एमसी या वीसी से माइनस करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास कंट्रीब्यूशन आएगा। मार्जिनल कॉस्ट या वेरिएबल कॉस्ट से लेस करेंगे तो हमारे पास कंट्रीब्यूशन आएगा, ठीक है। ब्रैकेट में चीज़ जो दी गई है वो मैंने लेस वाली दी हुई है। अब देखो, सेल में से लेस किया एमसी और वीसी, हमारे पास कंट्रीब्यूशन आ गया। एंड कंट्रीब्यूशन में से अगर फिक्स्ड कॉस्ट लेस करेंगे तो हमारे पास प्रॉफिट आएगा, ठीक है। उसके बाद ये फॉर्मूला भी ऊपर से बन जाएगा, जैसे sale minus MC is equals to FC plus profit. FC means fixed cost, ठीक है। तो ऊपर देखो, यहाँ पे जस्ट वेरिएबल कॉस्ट को इधर माइनस में ले गए, बाकी सारा फॉर्मूला सेम है। अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि एग्जाम्पल में क्या लिखा हुआ है। आपको सेल गिवन है, ठीक है, सेल गिवन है टू लाख फोर्टी थाउजेंड की, ओके। डायरेक्ट मटेरियल गिवन है, डायरेक्ट लेबर गिवन है, वेरिएबल ओवरहेड्स गिवन है, ठीक है, D direct V variable. So ये सब जो है वेरिएबल कॉस्ट में इंक्लूड होंगे, इन सब का टोटल वेरिएबल कॉस्ट के इक्वल होगा। उसके बाद जो हमने ऊपर फॉर्मूला किया था sale minus M C V C, तो वहाँ पे इसको पुट कर देना है, ठीक है। वी सी का हमारा टोटल आ गया वन फिफ्टी लाख, सो यहाँ पे इसको लेस करके हमारा कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, ठीक है। और मैंने बताया था कि प्रॉफिट और फिक्स्ड कॉस्ट को हम वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, मतलब ऊपर नीचे कर सकते हैं आप। तो उसके बाद ये सारा टोटल तो वेरिएबल में चला गया, ठीक है। उसके बाद हमने इसको लेस किया एंड हमारा कंट्रीब्यूशन आ गया। फिर उसके बाद हमारे पास और क्या चीज़ गिवन है, हमारे पास प्रॉफिट गिवन था फिफ्टी थाउजेंड का, तो उसको मैंने लेस कर दिया कंट्रीब्यूशन में से, हमारी फिक्स्ड कॉस्ट आ गई, ठीक है।
सेकेंड रेशियो आती है हमारी profit volume and contribution ratio, जिसमें हम contribution upon sale into hundred करके पीवी रेशियो निकालेंगे। अगर इसके सेकंड फॉर्मूले की बात करें तो उसमें आएगा चेंज इन प्रॉफिट, जितना चेंज आया है प्रॉफिट में एंड जितना सेल में चेंज आया है उसको डिवाइड करके इंटू हंड्रेड के साथ, ठीक है। अब और ये ईयर वाइज दिए गए होंगे।
एक
एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे इस सम में हम हमारे सेलिंग प्राइस जो है रुपीज़ टेन पर यूनिट है, वेरिएबल कॉस्ट है सिक्स पर यूनिट एंड हमें सेल दी गई है two thousand and two thousand eleven की, ठीक है। टू थाउजेंड की हमें one lakh fifty thousand and two thousand eleven की वन सेवेंटी थाउजेंड। तो यहाँ पे इन दोनों को लेस करके सेकंड पॉइंट देखो, change in profit and change in sale में आप यहाँ पे इनको लेस करोगे तो ट्वेंटी थाउजेंड आएगा, ऊपर हमारा प्रॉफिट था एंड प्रॉफिट यहाँ पे साइड पे देखो टू थाउजेंड का प्रॉफिट है twenty thousand and two thousand eleven का प्रॉफिट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इन दोनों को लेस करके हम ऊपर लिख देंगे मतलब फाइव थाउजेंड अपॉन ट्वेंटी थाउजेंड जो सेल का चेंज आया था उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। सीधी सी बात है, दोनों को लेस करके जो टू थाउजेंड का था और टू थाउजेंड इलेवन का था दोनों को अपॉन में लेके आएंगे एंड उनका परसेंटेज निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला था change in profit and change in sale का इंटू हंड्रेड करके जो आया था five thousand upon twenty thousand into hundred. And उसके बाद हमारा थर्ड पॉइंट आता है break even point. Break even point वो होता है, देखो यहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट है जो पैरेलल जा रही है एक्स एक्सिस के एंड वी सी और T C. T C means total cost and variable cost को कट करके जो पॉइंट जा रहा है वो होती है ब्रेक इवन पॉइंट, जहाँ पे ना लॉस होता है ना प्रॉफिट होता है। एंड इसके टू पॉइंट्स आ जाते हैं, हम कैसे कैलकुलेट करेंगे इन यूनिट्स में, इन रुपीज़ में। इन यूनिट्स में आपको B E P means break even point, F C means fixed cost upon contribution per unit and F C वैसे ही रह जाएगा, पी वी रेशो आ जाएगी, P V means profit volume ratio मैंने पहले ही बता दिया। सो स्टार्ट करते हैं विद एग्जांपल। इन दोनों को हम निकालेंगे कि कैसे कैसे यूनिट्स में होगा और कैसे रुपी में होगा। अब बी ई पी को समझने के लिए हमारे पास ये फर्स्ट पॉइंट है कि B E P express in amount of sales in rupees. In rupees में हमने निकालना है ये।
बट अगर क्वेश्चन की बात करें, लास्ट में एक छोटा सा पैराग्राफ दिया है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट दिया गया है, फिर वेरिएबल कॉस्ट भी पर यूनिट है। सो हम इससे क्या करेंगे, इन यूनिट्स निकालेंगे एंड बाद में सेलिंग प्राइस को मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि वो रुपीज़ में आ जाए, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट करते हैं। बस आपने ये ध्यान रखना है कि आपको नीचे वाली इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी माइंड में हो, जैसे सेलिंग प्राइस पर यूनिट आपको फोर्टी दिया गया है, फिर वेरिएबल दो दिए गए हैं, आपको उसको प्लस करके शो करना पड़ेगा, फिक्स्ड दिया हुआ है।
एंड उसके बाद हमारे पास सेलिंग कॉस्ट दी गई है।
यहाँ पे फिक्स्ड सेलिंग कॉस्ट दी है। फिक्स्ड को हम प्लस कर देंगे, चाहे वो फिक्स्ड ओवरहेड हो या सेलिंग हो, फैक्ट्री ओवरहेड हो या मैन्युफैक्चरिंग हो या सेलिंग हो, फिक्स्ड तो फिक्स्ड होता है, ठीक है। फिक्स्ड एक्सपेंसेस में आपको बता दिया कि सिक्सटी वन सिक्सटी थाउजेंड मैंने बताया था कि आपके फिक्स्ड ओवरहेड्स हैं, चाहे वो फैक्ट्री हैं चाहे वो सेलिंग है, वो दोनों को प्लस करके हमारी टोटल फिक्स्ड एक्सपेंसेस आ जाएंगे, ठीक है। फिर हमने स्टार्टिंग में किया था कि कंट्रीब्यूशन कैसे निकाल निकालते हैं, तो सेल में से वीसी या एमसी माइनस कर देते हैं। वीसी एमसी आपको वेरिएबल एंड मार्जिनल मैंने बता दिया था। तो यहाँ पे एसवी मैंने सेल लिया है, ठीक है। सेल को माइनस करेंगे हम वेरिएबल या फिर मार्जिनल कॉस्ट में से, तो हमारा कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, ठीक है। और हमारा ये कंट्रीब्यूशन आने के बाद हमने क्या करना है, BEP means break even point निकालना है। ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला क्या था, देखो ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला है FC upon contribution per unit. अगर इन यूनिट्स में निकालना है, अब हमें सारी इन्फॉर्मेशन यूनिट्स में दी गई थी इसलिए हमने ये फॉर्मूला यूज़ किया एंड उसके लिए हमें फिक्स्ड कॉस्ट निकालनी थी, वो हमने ऐड करके निकाल ली, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि हमने ये लास्ट वाला पॉइंट कर लिया है पूरा कि हमने यूनिट्स में तो निकाल लिया है, ठीक है, बट उसमें फर्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ था कि आपने सेल्स इन रुपीज़ में निकालनी है, ठीक है। तो ब्रेक इवन पॉइंट हम सेल्स को रुपीज़ में करने के लिए इंटू कर देंगे, जो हमारा यूनिट्स में आंसर आएगा वो कन्वर्ट हो जाएगा रुपीज़ में।
नेक्स्ट पॉइंट है second, number of units that must be sold to earn a profit of one lakh twenty thousand rupees per year. तो हमें इतना प्रॉफिट करने के लिए कितनी यूनिट सोल्ड करनी पड़ेंगी, तो ये पॉइंट है। लेकिन ये फर्स्ट वाले से ही लिंक करता है, जैसे कि सारा फॉर्मूला वही लगेगा, बस हमने ऊपर फिक्स्ड एक्सपेंसेस में ऐड कर देना है डिज़ायरेबल प्रॉफिट। डिज़ायरेबल प्रॉफिट हमें दिया गया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड कि हमें इतना प्रॉफिट अर्न करने पे कितनी यूनिट्स हमने सोल्ड करनी है।
फिर हमारा थर्ड पॉइंट आता है how many units are to be earn a net profit of 15% of sales. अब यहाँ पे सेल्स गिवन नहीं है, ठीक है, तो सेल्स को हम लेट भी नहीं कर सकते, यहाँ पे हम यूनिट्स को लेट करेंगे, ठीक है, कि कितनी यूनिट्स सोल्ड करेंगे तब जाके हमें 15% ऑफ सेल्स का प्रॉफिट होएगा, ठीक है। तो एन हम यूनिट्स एंड हमारा सेलिंग प्राइस है रुपीज़ फोर्टी, इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी सेल्स आ जाएगी, ठीक है। पिछले सम में भी यही किया था लास्ट में, जब ये फर्स्ट पॉइंट में ही जब हमने रुपीज़ में निकाली थी।
सेलिंग यूनिट्स को एंड सेल प्राइस को मल्टीप्लाई करके हमारी सेल्स आ जाएगी। एंड इसका जो फिफ्टीन परसेंट है वो हम ऐड कर देंगे फिक्स्ड एक्सपेंसेस में, ठीक है। सो चलते हैं इसके सोल्यूशन पर। तो देखो यहाँ पे सारा जो है फर्स्ट पॉइंट से स्टार्ट किया जा रहा है, जो फिक्स्ड कॉस्ट है, डिज़ायरेबल प्रॉफिट है, कंट्रीब्यूशन है, वो सारा सेम है। जस्ट इसमें यहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट में यानी कि फिक्स्ड एक्सपेंसेस में ऐड कर दिया गया फिफ्टीन परसेंट ऑफ दिस। उसके बाद देखो फिर नॉर्मल ही है कि जैसे हम छोटे बच्चों की तरह कटिंग करते होते थे और ये इक्वेशन बनाते होते थे, वैसे ही ये करना है। जैसे फिफ्टीन को इंटू कर दिया एन के साथ, ऐसे ही हमारी ऊपर कटिंग हो गई क्योंकि वो इंटू में है तो हमारा ऊपर सिक्स एन आ गया, ठीक है। तो ऐसे ही इक्वेशन सॉल्व करते करते हमारा एन की वैल्यू आएगी ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स। अब ये यूनिट्स में आएगा क्योंकि हमने यूनिट्स में निकालना है ये। उसके बाद फोर्थ पॉइंट देखो, number of units to be sold to earn a target profit of rupees one lakh five thousand after income tax, ठीक है। इनकम टैक्स लगा है फिफ्टी परसेंट का और उसके टारगेट प्रॉफिट है उसका वन लाख फाइव थाउजेंड। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं कि कैसे होगा ये, ठीक है। तो हमारा जो स्टार्टिंग में चल रहा था फिक्स्ड कॉस्ट अपॉन कंट्रीब्यूशन का फंडा, तो वो सारा सेम ही रहेगा, बस आपको target profit upon income tax को डील करना पड़ेगा इन सेल्स इन यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो फिक्स्ड कॉस्ट में इन्होंने प्लस कर दिया टारगेट प्रॉफिट जो हमें दिया गया था one lakh five thousand and हमें फिफ्टी परसेंट का इनकम टैक्स दिया गया था जो हम ओरिजिनल में से माइनस करते होते हैं, ठीक है। अब हंड्रेड में से फिफ्टी गया तो फिफ्टी ही बचा, आप यहाँ पे फिफ्टी परसेंट भी ले सकते हो।
और जो target profit upon income tax का जो कैलकुलेशन है वो आपको twenty two lakh ten thousand मिलेगी, ठीक है, टू लैख टेन थाउजेंड मिलेगी। एंड उसको जब हम प्लस करेंगे वन लैख एट्टी थाउजेंड में तो हमारी थ्री लैख नाइन्टी थाउजेंड आएगी एंड उसको डिवाइड करेंगे फिफ्टीन से तो हमारी आ जाएगी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड यूनिट्स। इसी के साथ हमारा ये क्वेश्चन।